मैंने प्रधानमंत्री जी के बहुत सारे भाषण सुने हैं आ, और मुझे वो अच्छी तरीके से याद है जब जय ने बताया कि 2014 के जब 2015 में जब विधानसभा के चुनाव हुए थे, क्योंकि तब मैं आम आदमी पार्टी में था और दिल्ली की जो आम आदमी पार्टी थी मैं ही उसको लीड कर रहा था, तो मुझे अच्छी तरीके से याद है उन्होंने कहा था कि भाई नक्सलियों की जगह तो जंगल में यहाँ पे नहीं है, और फिर भी भारतीय bjp आम आदमी पार्टी सड़सठ सीट जीत के आई सत्तर में। तो उनके भाषण में एग्रेशन था, लेकिन ये इस तरीके का नहीं था। आज जो दिखाई पड़ रहा है ये बिल्कुल अलग तरीके का दिखाई पड़ रहा है। आलोक?
नहीं, मुझे नहीं लगता आशुतोष कि इतना अलग तरह का दिखाई पड़ रहा है। आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोई शिष्टाचार वाले भाषणों के लिए नहीं जाने जाते हैं। और दूसरा नाम जो राजेश जोशी ने लिया, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उनके तो पुराने भाषण देख लें तो अभी आपके लगेगा कि कान में गर्म शीशा चला गया, इस अंदाज में भाषण देते रहे हैं वो। और प्रधानमंत्री भी शमशान कब्रिस्तान किसका भाषण था, या पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, या जर्सी गाय, एक नहीं, हम अनेक भाषण हैं, अनेक तरह की चीजें उन्होंने कही हैं, आज की तारीख में भी वो कह रहे हैं। लेकिन एक बात सही है कि जिस अंदाज में उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी और
इंडियन मुजाहिदीन
इंडियन मुजाहिदीन को इन्वोक किया, कह रहा हूँ अंग्रेजी शब्द में आमतौर पर इस्तेमाल नहीं करता हूँ बातचीत में, लेकिन उसको आहूत किया उन्होंने कि भाई आप लोगों के सामने आ जाएं, इनका नाम दिख जाए, तस्वीर दिख जाए और आपको लगे क्यों, क्योंकि कहा जा रहा है अब तो आप खुद एक ईस्ट इंडिया कंपनी चला रहे हैं इस देश में। पहले ईस्ट इंडिया कंपनी विदेश से आई थी, अब तो भारत में चल रही है। आप एक से ज्यादा ईस्ट इंडिया कंपनी चला रहे हैं और भारत में जिस अंदाज में संपत्ति का बंटवारा दिख रहा है, गरीब आदमी किस रफ्तार से बढ़ रहे हैं और कुछ एक मुट्ठी भर अमीरों की संपत्ति बढ़ रही है, उसको लेके सवाल उठ रहे हैं। राजेश ने जिस वीडियो का जिक्र किया वो भी आप देखिए, आमतौर पर मैं दूसरे प्लेटफॉर्म के वीडियोस का भी जिक्र नहीं करता हूँ, लेकिन वो बहुत दिल आप, आपको हिला देने वाला वीडियो आशुतोष, अगर आपने नहीं देखा है, लल्लन टॉप ने किया है, छोटा सा पैंतालीस सैंतालीस सेकंड का वीडियो है, जिसमें पंद्रह सोलह सेकंड की बातचीत के बाद लगभग चालीस सेकंड का एक लंबा पॉज है, जिस पॉज में उस इंसान से एक सवाल पूछता है रिपोर्टर, और वो यूं लग रहा है कि अब वो रो देगा, बस वो रोता नहीं है, किसी तरह से अपने आंसू रोक लेता है और वो ये कह रहा है कि मैं क्या खरीदूं, जिस भाव में टमाटर खरीदूंगा जाऊंगा पता नहीं किस भाव बिकेंगे, कितने बर्बाद होंगे। उन्होंने कहा कोई और सब्जी क्यों नहीं खरीदते, उसने कहा नहीं कुछ और भी क्या खरीदूं। फिर ये जो लंबा पॉज है, और मुझे उससे याद आया आशुतोष, अभी हाल कुछ समय में दिल्ली में रहा और शाम को घूमता था, मुझे रिक्शे वाले मिलते थे, कई रिक्शे वाले मिले, एक दो नहीं कह रहा हूँ, रिक्शा चलाते हुए आ रहे हैं, आपसे पूछते हैं, यूं देखते हैं आपको कि कहीं जाना है, आपने कहा कि नहीं कहीं जाना नहीं है। फिर वो आपके पास रुकते हैं, कहते हैं बाबूजी कुछ खिला दो, सुबह से कुछ खाया नहीं है।
वो आदमी भीख मांगने नहीं निकला था घर से, वो रिक्शा किराए पर लेकर रिक्शा चलाने निकला था, लेकिन अब उसको रिक्शे पर सवारी नहीं मिल रही है, उसका गुजारा नहीं हो रहा है। और छोटे-मोटे काम धंधे करने वाले तमाम लोग आज की तारीख में आप निकल के देखिए, आपको दिख रहे हैं, जो निकले काम करने थे, लेकिन दिन भर काम पाने में या काम से पैसा कमाने में नाकाम होने के बाद वो शाम को भीख मांगने की स्थिति में आ जाते हैं। शर्म आती है अपने आप को ये कहते अब हम उन्हें कुछ खिलाएं तब भी शर्म आती है, न खिलाएं तब भी शर्म आती है। ये परिस्थिति आसान नहीं है। और ये अभी पार्थ बनर्जी से सवाल पूछा गया था, लेकिन मुझे लगता है कि ये ऐसा नहीं है कि खबर नहीं है। जो ग्राउंड के कैडर हैं, वो आरएसएस के हों, वो bjp के हों, उनको तो खबर होगी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी अब जिस अंदाज में चलती है, जो मोदी शाह एंड कंपनी है, उसमें किसी की हैसियत नहीं है, किसी की हिम्मत नहीं है कि वो ये हिमाकत कर सके कि जाए और अपने नेताओं से कह दे कि भाई सड़क पे हाल बड़ा खराब है, आप लोग जरा कुछ अपनी नीतियां बदलिए, कुछ करिए। वहां जो भी जाएगा उसको सिर्फ सलाम करना है और उसके बाद उस अंदाज में नारे लगाने हैं जिस अंदाज में आपने स्मृति ईरानी को लोकसभा में नारे लगाते हम्म।
Alok, let me let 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 me play devil's advocate. आपने जो जो जिस जो उदाहरण दिए, मैं उनको डिस्प्यूट नहीं कर रहा हूं, लेकिन आज की तारीख में हिंदुस्तान दुनिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग economy है, थ्री ट्रिलियन से ज्यादा की economy है, फिफ्थ लार्जेस्ट economy है।
हम्म। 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 हम्म।
These are the facts. आप उनको डिस्प्यूट कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि भारत के अंदर इस वक्त भुखमरी की स्थिति पैदा हो रही है।
हम्म।
How will you counter this?
मैं देखिए मतलब बहुत काश ये ये आंकड़े मुझे मिलते हैं और मैं इन आंकड़ों को उस गरीब रिक्शे वाले को सौंप सकता या जिस सब्जी वाले की रेहड़ी वाले की बात हो रही है उसके हाथ में दे देता और उसका गुजारा हो जाता है इससे।
और आप आप आप
समस्या क्या, आज ही एक आंकड़ा पढ़ा है, आप अगर ध्यान दें दिखेगा आपको भी कि देश के पांच परसेंट टॉप के जो लोग हैं उनके पास इस देश के तिरपन परसेंट एयर कंडीशनर्स हैं, दस परसेंट लोगों के पास बहत्तर परसेंट एयर कंडीशनर्स हैं। हमको आपको लगता क्या है आजकल, और अपने घरों में सुनिए बात तो होती है कि एसी तो आजकल किसी के भी घर में होता है। जो हमारे घर काम करने वाला ड्राइवर है उसके घर भी एसी लगा है बॉम्बे में, और जो काम वाली आती है वो भी अपने घर में वॉशिंग मशीन और एसी लगा के रहती है। और ये बात झूठ नहीं है, सच है। लेकिन ये मुंबई की झोपड़पट्टियां भी इस देश के समृद्धि के टापुओं में से एक है, ये ध्यान रखिएगा। हमको मुंबई शहर में बैठ के लगता है कि मुंबई में झोपड़पट्टी में बहुत गरीब लोग रहते हैं, लेकिन वो इस देश के सबसे अमीर दस बारह परसेंट लोगों में शामिल लोग हैं, ये ध्यान रखना चाहिए। और जो इस देश के गरीब लोग हैं उनका क्या हाल है, जो मैं अभी आपको बता रहा हूं। और आप छोटे शहरों में निकलिए, गांव में निकलिए, वहां का हाल इस समय देखिए, पता चलता है। तो ये हम पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गए, कोई बड़ी बात नहीं है, वो बन गए हैं। लेकिन बड़ी बात तब होगी जब हम उस समृद्धि में सबका बराबर का हिस्सा सुनिश्चित कर पाएंगे। और बराबर का मतलब ये नहीं है कि जो अंबानी जी ने कमाया है उनसे छीन के बांट दिया जाए पूरे देश में। लेकिन अंबानी जी, अडानी जी जब कमा रहे हैं, वो जायज़ तरीकों से कमाएँ, उनको अ, ऐसा रास्ते उनके लिए आसान न किए जाएँ जो गरीब आदमियों के अ, जीवन के ऊपर से चल के गुज़रते हों, जिसमें गरीबों की गरीबी बढ़ती जा रही है। और नया शब्द आया है कोरोना के बाद से दुनिया में इकोनॉमिस्ट के बीच में एक नया शब्द आया है, के शेप्ड रिकवरी। ये के शेप क्या है?
हम्म।
जो अमीर लोग हैं वो ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं, उनके लिए ये नए अवसरों की तरह आया है, इस आपदा में अवसर निकल आया है उनके लिए। और जो गरीब आदमी है वो जहाँ था वहाँ से और खराब दशा में जा रहा है। कहा अभी आंकड़े आए हैं कि साहब इतने लोग गरीबी की रेखा से बाहर आ गए, लेकिन वो आंकड़ा मुझे माफ कीजिएगा लेकिन भरोसा नहीं जगाता है। और जो अमीरों की संपत्ति बढ़ रही है, जिस रफ्तार से बढ़ रही है, वो कल्पनातीत है।
जी।
इससे पहले कभी सोचा नहीं गया था। ऐसा नहीं कि अमीर पहले अमीर नहीं होते थे, पहले भी होते थे, लेकिन इस वक्त की रफ्तार बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड है और ये चिंताजनक है।
ठीक है। ठीक है।
और अगर ये नहीं जागती है सरकार तो इनको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, आज नहीं तो कल।
बिल्कुल राहुल जी राहुल जी कुछ इंटरवीन करना चाहते राहुल जी प्लीज़ आप आपके then में जय जय के पास जाए।
नहीं, नहीं अ, आलोक आलोक की और आपके सवाल पर मैं एक इसी आर्थिक सवाल पर अ, एक आंकड़े आए थे वो ढूंढ रहा हूँ। जो जीडीपी ग्रोथ और पर कैपिटा इनकम ग्रोथ, इन दोनों के आंकड़े हैं।
हम्म।
और उसमें उसमें भी यही है, ये आईएमएफ के आंकड़े हैं। और आईएमएफ बता रहा है कि पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है हम जीडीपी के हिसाब से। लेकिन पर कैपिटा इनकम में हम इतने पीछे हैं।
जस्ट एक मिनट, 128 है वो आंकड़ा, 128 का।
128 जगह पर हैं हम, 128 में। तो हमारा शायद 2600 डॉलर कुछ है, ऐसा है ना उसमें मृग?
जी यस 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 यस
छब्बीस छब्बीस सौ डॉलर कुछ है। और उसमें यूके हमसे पीछे हो गया, हमसे जर्मनी हमसे पीछे हो गया।
उसमें उसमें भी राहुल जी एक चीज और जोड़ दूं, उसमें उस पर कैपिटा में भी जो एवरेज आ रहा है, जो छब्बीस सौ डॉलर आप कह रहे हैं, वो एवरेज भी हमारे बहुत ऊपर के कुछ लोगों के आधार पर आ रहा है।
हाँ। हाँ। हाँ, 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
गरीब आदमी उस एवरेज पर भी नहीं है, वो उससे कहीं नीचे कुएं में गिरा हुआ है।
बिल्कुल। उसमें, उसमें हमारे डॉलर मिलियनेयर्स को निकाल दें
हाँ।
तो हम असलियत पे आ जाएंगे। ठीक है? तो हम तो बिलियन बिलियनर्स में भी बहुत तरक्की कर रहे हैं। तो, तो वो है हमारी असली असली जगह, हमारे आर्थिक विकास का असली पैमाना वो है। और ये बार-बार सब जगह आंकड़ों में आ रहा है, जैसे दुनिया में आर्थिक विषमता बढ़ रही है, यानी अमीर और गरीब के बीच की दूरी बढ़ रही है, भारत में वो और ज्यादा तेजी से बढ़ रही है। तो एक वर्ग है जो रात को भीख मांगने पर आ जाता है, एक, एक मेहनतकश इंसान वो रात को भिखारी बन जाता है।
दूसरी तरफ मैं कहना चाहता था कि वो ईस्ट इंडिया कंपनी की जगह आलोक हम लोगों को वेस्ट इंडिया के कंपनी कह देना चाहिए, क्योंकि वो तो है ही है। वेस्ट इंडिया कंपनीज दो हैं, west, west Indian
ठीक है, ठीक
Western India company western India companies.
companies.
ठीक है, ठीक है।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।